Hi everyone, so good evening, welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing great and I'm also fine. So today's topic about principle of compression machine, कि जो आपकी compression machine है, वो कौन से principle के उपर work करती है. पिछलो topic में हम लोगोंने discussion किया था, compression machine के जो parts होते हैं, कौन कौन से parts होते हैं compression machine में, उसके बारे में. तो आज मैं आपको बताऊंगी, कि आपके जो compression machine है, वो कौन से principle के उपर work करती है, और कैसे करती है. तो देखो, जो हमारी compression machine होती है, वो जो उसका principle है, उसका principle है, hydraulic pressure के उपर, वो क्या करती है, वो करती है. आपके compression machine, hydraulic pressure के उपर work करती है. यह इसका main principle यह आप हमेशा याद अरकना अगर कोई आपसे पूछ ले कि आपकी जो compression machine होती है वो किस principle के उपर work करती है तो यह करती है आपकी hydraulic pressure के उपर ओके अब मैं आपको एक बात बताती हूँ जैसे आप सभी को बता है कि आपकी जो tablet compression machine जो होती है वो mainly कितने types की होती है two types की होती है एक होती single punch जिसमें आपके सिरफ single punch ही लगते है और दूसरी हो गई आपकी rotary compression machine जो आपकी multi punch compression machine भी बोलते है जो आपकी rotary compression machine होती है उसको क्या बोलते है multi punch मतलब कि यह था single punch इसमें सिरफ और सिरफ एक single punch यह लग सकता था जबकि जो आपकी rotary compression machine है rotary compression machine में आपके multi punch भी बोलते हैं तो इसमें मतलब एक से ज़्यादा punch होंगे multi punch तो मतलब एक से ज़्यादा multi मतलब बहुत सारे multi punch compression machine बोलते हैं अब हम बात करेंगे इसके principle के ओपर ये principle कैसे work करता है उसके बारे में हम discussion करेंगे इस topic में तो बोल रहा है granules are filled in dye जो आपके granules होते हैं granules क्या हो granules हम fill करेंगे आपके dye में dye में fill होगा जब आपका granules and pressure is applied फिर हम क्या करेंगे pressure apply करेंगे by किसके through करेंगे pressure apply wheel के through wheel and transmitted by punch to provide granules one wheel above upper punch and one below lower punch देखो जिसने मैंने ये diagram बनाया हुआ है ये है ये है upper wheel ये है lower wheel और बीच में है punch ये होगी आपका lower punch lower punch के neck होती है वो लंबी सी होती है और जो upper punch होता है उसके neck छोटी है वट यह थोड़ा गलत बने गया ये अपपर वाली की यहाँ आपको लंबी neck देख रही है वट के जो लोवर पंच होता है इसकी जो नेक है वो लंबी होती है और अपर पंच के जो नेक होती है वो छोटी होती है जो लोवर पंच है उसके नेक इसलिए लंबी होती है क्योंकि यह जो क्या करेगा इजक्ट करता है टैबलेट को जैसे ही यह जो पंच होगा जब इस वी वील होता है यह होता है freely movable free to rotate यह बहुत freely rotate करता है जब पंच इस wheel के नीचे आएगा तब यह wheel rotate करेगा और यह जो नीचे वाला जो wheel होता है यह wheel आपका विल्कुल fix रहता है और यह कैसे clockwise ऐसे clockwise घुमते हैं ऐसे clockwise जब हम इस knob को घुमाते हैं जब इस clockwise घुमायें ऐसे को तो जो आपका वेट है जब इसको clockwise घुमा रहे हैं तो क्या होगा clockwise घुमाने से जब हम इसको ऐसे गुमायेंगे तो क्या होगा कि यह जो इसकी जो कि यह थोड़ा नीचे नीचे आएगी और इस टाइब में ज्यादा पाउडर फिल होगा तो इसका जो वेट है वो वेट भी बढ़ जाएगा और जब इसको हम एंटी क्लॉक वाइस गुमाएंगे इसके मतलब अपोसिट गुमाएंगे तो यह क्या करेगा यह जो लोर ही ऊप की तरफ को जाएगा इट मेंस उस टाइम क्योंगा वेट होगा जो टेबलेट का वो वेट कम होना स्टाट होगा तो यह कुछ थे हमारा यह जो प्रिंसीपलाइस यह एसे कुछ वर्क करता है पंच इस वले यह जो वींड़ कर जब नीचे आएगा इस वीरत के जब नीचे तो क्या होगा यह जो वील है यह रोटेट करेगा और यह जो नीचे वाला जो वील होता है यह आपका बिल्कुल फिक्स रहता है यह गूमता नहीं है यह कुछ इस प्रकार हमारा प्रिंसिपल था कंप्रेशन मशेन का अब थोड़ा अगर बताती हूं थोड़ा और डेप में तो मान लो जैसे यह आपका हॉपपर है हॉपपर में हम क्या करेंगे पाउडर फिल करें यहां आपने पाउडर डाला पाउडर यहां से नीचे गया यहां से जा रहा है एक फ्लो के साथ जा रहा है यहां से पाउडर जा रहा है तो जब यहां से आपका पाउडर गया तो पर 沃 के ऊपर यहां एक फिद फ्रेम लगया यह चीज़ ते यहां से पौडर यहां से आ हैं सबसे फहले पाउडर जाएगा इसमें सबसे फहले धोडा सा पाउडर की था नीचिन डाइए छब day यहांसे अगर एक्स्रा पाउडर क्या हो जाएगा वहांसे रिमूव हो जाएगा है तो यह बिह आज़ा दो पर दो जो आख वित आई यहां पर यहां पर होगा फिर यह पंच आगफ शह करेगा तो तो यह गूमेगा, ऐसे नहीं गूमता है, यह गूमता रहता नहीं, जब यह पंच इस वील के नीचे आएगा, तभी यह वील गूमेगा, तो यह कुछ वर्किंग रहती है, आपके कंप्रेशन मशीन की, मैंने बताया है, हाइट्रॉलिक प्रेशर के उपर वर्क करता है, यह था हमारा कंप्रेशन मसीन का प्रेंसिपल, आई होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, अगर वीडियो अच्छा लगे, तो वीडियो को लाइक करना, शेर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुले, थेंक यू, थेंक यू सो मच,